सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zypher Labs का the Dubstepper extreme bass amplifier, जो कि टेन नंबर जो है इसका टेन है, Zypher Labs 10। और इस एम्पलीफायर का प्राइस कितना होगा, मार्केट प्राइस आपको बताने वाला हूँ, कहाँ से Purchase करेंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। साथ ही साथ हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर में हम कितने वाट का बेस चला सकते हैं। और मैं आपको पहले ही बता दूं, हाईलाइट कर दूं कि ये जो एम्पलीफायर है वो यहाँ पर ग्यारह हज़ार वाट का एम्पलीफायर आपको देखने को मिल जाता है। टू ओम्स स्टेबल है, जो कि आप इस एम्पलीफायर में टू ओम्स में भी आप आठ बेस यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा। और यहाँ पर हम इसमें आठ बेस भी काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा एंड वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए फिर बात करते हैं यहाँ पर Zypher Labs का Dubstepper 10 के बारे में। इसका price, specification, review, load calculation, जितने भी यहाँ पर डिटेल्स होते हैं वो सारा देने की कोशिश करूँगा। वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा। तो चलिए फिर फटाफट से बात करते हैं एम्पलीफायर के फ्रंट लुक से। एम्पलीफायर के फ्रंट लुक में हम देखेंगे तो सबसे पहले हमें देखने को मिलता है चैनल वन, चैनल टू के लिए gain knobs, LED light indication, जिसमें कि हमें सारा चीज़ लाइट इंडिकेशन देखने को मिल जाते हैं जो भी हम एम्पलीफायर में हमें चाहिए होता है ऑपरेटिंग करने के लिए। यहाँ पर Zypher Labs का एक लोगो जो कि यहाँ पर सेंटर में दिया गया है, साथ ही साथ Zypher Labs the Dubstepper 10 इसका मॉडल नंबर मेंशन कर दिया गया है। साथ ही साथ सबसे नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा गया है एक्सट्रीम बेस एम्पलीफायर, मतलब कि यह एम्पलीफायर स्पेशली बेस के लिए बनाया गया है। और इसके साइड में आप देखेंगे तो पावर नॉब का स्विच बटन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एम्पलीफायर में आपको एक बड़ा सा फ्लाइट केस देखने को मिल जाता है, जो कि ये थ्री you size का फ्लाइट केस होता है। Amplifier three U size amplifier आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हम बात करते हैं तो एयर वेंटिलेशन के ऊपर और नीचे यहाँ पर एयर गैप रखा गया है, जो कि एयर वेंटिलेशन होते रहे, एम्पलीफायर हमारा रनिंग कंडीशन में ठंडा होते रहे। और यहाँ पर फ्लाइट केस के ऊपर भी आपको Zypher Labs का एक लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि एम्पलीफायर काफ़ी अच्छा ब्रांडेड आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशन आउटपुट के ऊपर कि हमें क्या-क्या डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं स्पेसिफिकेशन में। तो यहाँ पर हम बात करते हैं आउटपुट के ऊपर, तो यहाँ पर 8 ओम्स के ऊपर 2150 वाट का पर चैनल आउटपुट और 4 ओम्स के ऊपर 3450 वाट का पर चैनल आउटपुट हमें देखने को मिल जाता है। 2 ओम्स के ऊपर 5500 वाट का पर चैनल आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा। डैम्पिंग फैक्टर के बारे में बात करेंगे तो डैम्पिंग फैक्टर आपको इसमें 1000 देखने को मिल जाता है। फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स 20 हर्ट्ज से लेकर के 1 किलो हर्ट्ज मतलब कि 1000 हर्ट्ज तक ये एम्पलीफायर काम करने वाला है। मतलब कि ये लो फ्रीक्वेंसी में काफ़ी अच्छा काम करेगा एम्पलीफायर, जो कि 20 हर्ट्ज से लेकर के 1000 हर्ट्ज तक आप काम कर सकते हैं। मतलब इसमें लो और लो मिड तक ये एम्पलीफायर काम करने वाला है, जिससे कि हमें काफ़ी अच्छा लो देखने को मिल जाता है, बेस देखने को मिल जाता है। क्लास के बारे में बात करेंगे तो क्लास डी एम्पलीफायर होने वाला है और ये एम्पलीफायर लाइट वेट होने वाला है। एम्पलीफायर का वेट 40 केजी से भी कम होने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर हम बात करते हैं वारंटी के ऊपर, तो इस एम्पलीफायर में हमें वारंटी भी देखने को मिल जाता है, जो कि दो साल का वारंटी हमें मिल रहा है इस वाले एम्पलीफायर में। Zypher Labs का the dub stepper 10 amplifier में आपको टू इयर्स का वारंटी के साथ आपको ये एम्पलीफायर देखने को मिल जाएगा। कहीं से भी Purchase करते हैं तो वारंटी ज़रूर लीजिए, जिससे कि कोई बड़ा प्रॉब्लम हो तो आप उसे काफ़ी इजीली सॉल्व कर पाएँ। और यहाँ पर हम बात करते हैं तो ये होता है आपका स्पेसिफिकेशन डिटेल्स एम्पलीफायर का। अब हम बात करते हैं इसमें हम कितने वाट का बेस स्पीकर चला सकते हैं, जैसे कि दो बेस, चार बेस या फिर आठ बेस हम कितने वाट का इसमें लगा सकते हैं। तो चलिए फिर हम यहाँ पर स्पीकर का लोड कैलकुलेशन करते हैं, इसमें हम कितने वाट का स्पीकर चला सकते हैं। तो यहाँ पर स्पीकर के बारे में बात करें तो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आरएमएस पावर का स्पीकर। तो आरएमएस पावर में अगर हम स्पीकर लगाना चाहते हैं तो हम पहले बात करते हैं दो स्पीकर से, मतलब कि एक स्पीकर एक चैनल में और एक स्पीकर दूसरे चैनल में, कुछ इस टाइप से हम लगाने वाले हैं। और यहाँ पर स्पीकर का जो वोल्टेज रहेगा वो यहाँ पर 2200 वाट आरएमएस पावर में आप इसको स्पीकर लगा सकते हैं इस वाले एम्पलीफायर में, जो कि काफ़ी अच्छा बजेगा। यहाँ पर 2000 वाट से लेकर के 2200 वाट का स्पीकर हम इसमें लगा सकते हैं, एक एक स्पीकर एक एक चैनल में। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फोर ओम्स के ऊपर, तो फोर ओम्स के ऊपर यहाँ पर हमें देना पड़ेगा लोड 1800 वाट का, 1800 वाट का या फिर 1700 वाट का हम चार स्पीकर चला सकते हैं। आरएमएस पावर का स्पीकर होना चाहिए। यहाँ पर 1800 वाट का आरएमएस पावर का स्पीकर हम इसमें चला सकते हैं, या फिर 2000 वाट का भी चार स्पीकर हम इसमें रन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर दो स्पीकर एक चैनल में और दो स्पीकर दूसरे चैनल में कुछ इस प्रकार से हमें कनेक्शन करना है, जो कि हमारा चार स्पीकॉन देखने को मिलते हैं। तो एक एक स्पीकॉन में हम एक एक स्पीकर लगा देंगे और हमारा जो कनेक्शन होगा वो फोर ओम्स के ऊपर यहाँ पर कनेक्शन होता है एक चैनल में। तो एक एक चैनल में फोर ओम्स फोर ओम्स में यहाँ पर एम्पलीफायर रन होता है चार स्पीकर में। तो कुछ इस टाइप से हमारा लोड होने वाला है। और यहाँ पर स्पीकर हम आरएमएस पावर में 2000 वाट तक का स्पीकर हम इसमें लगा सकते हैं इस एम्पलीफायर में। अगर हम वही बात करते हैं आठ स्पीकर चलाने के लिए, मतलब आठ बेस चलाने के लिए या फिर चार डुअल बेस चलाने के लिए, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं बेस के बारे में तो आठ अगर हम सिंगल बेस चलाते हैं तो हम उसे आठ बेस बोल सकते हैं, और अगर हम चार डुअल बेस चलाते हैं तो उसे भी हम आठ बेस बोल सकते हैं। तो चार डुअल बेस आप ले सकते हैं या फिर आठ सिंगल बेस ले सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से कनेक्शन होगा कि हमारा जो एक स्पीकर में हम लगाएंगे दो स्पीकर और दूसरे स्पीकर में दो स्पीकर, ये हमारा चैनल वन का कनेक्शन होगा। और चैनल टू का भी कनेक्शन सेम वैसा ही होगा, एक स्पीकर में दो स्पीकर और एक स्पीकर में दो स्पीकर में। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप से कनेक्शन हो जाता है, फोर ओम्स के ऊपर कनेक्शन होगा पर स्पीकर, और हमारा जो एम्पलीफायर वर्क करेगा वो टू ओम्स के ऊपर काम करने वाला है। तो एम्पलीफायर यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर हमारा स्टेबल है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। टू ओम्स के ऊपर हम इसमें चला सकते हैं। इसमें हम कितने वाट का स्पीकर चलाएंगे वो हम बात करेंगे। तो इसमें हम आरएमएस पावर का स्पीकर चार इंच वॉइस कॉइल में हम यहाँ पर बारह सौ वाट का स्पीकर हम इसमें लगा सकते हैं। बारह सौ वाट का चार स्पीकर एक चैनल में, बारह सौ वाट का चार स्पीकर दूसरे चैनल में। टोटल हमारा जो बेस होता है वो आठ बेस हो जाता है। हम इसमें आठ बेस लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो कुछ इस प्रकार से हम जो है Zypher Labs का the dub stepper यहाँ पर टेन में इस प्रकार से हम लोड कैलकुलेशन करेंगे, जिससे कि हमारा एम्पलीफायर काफ़ी इजीली वर्क होता रहे। तो कुछ इस टाइप से हम जो है इसमें बेस स्पीकर लगा सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं वीडियो के आगे, जो कि हम बात करते हैं इसके प्राइस डिटेल्स के ऊपर, परचेसिंग डिटेल्स के ऊपर। तो हम बात करेंगे Zypher Labs का डब स्टेपर का टेन जो एम्पलीफायर है इसका प्राइस कितना होगा। तो मार्केट में देखिए प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है, पाँच हज़ार के आसपास अप या फिर डाउन, मतलब कम या फिर ज़्यादा हो सकता है। और मैं आपको ये पहले ही बता दूं कि ये एम्पलीफायर ज़ाइफर का कोई भी एम्पलीफायर जीएसटी बिल के साथ आपको मिलता है। तो ये एम्पलीफायर का जो प्राइस होगा जीएसटी बिल के साथ अप्रॉक्सीमेटली लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार के आसपास, मतलब प्राइस आप कैलकुलेशन कर लीजिएगा, कम ज़्यादा हो सकता है, सभी मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं और ये प्राइस समय के साथ चेंज भी हो सकता है। तो वीडियो का लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको क्या बोला कि प्राइस चेंज भी हो सकता है। ये अभी का प्राइस अप्रॉक्सीमेटली एक लाख पंद्रह हज़ार, इसमें पाँच हज़ार अप या फिर डाउन हो सकता है। और ये एम्पलीफायर आपको अपने पास भी मिल जाएगा। तो नीचे ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप वहां पर से जा कर के कॉन्टैक्ट कर सकते हैं परचेसिंग डिटेल्स के लिए। तो कुछ इस टाइप से जो है एम्पलीफायर आपको देखने को मिलता है और एम्पलीफायर काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।